अब इंडिया ऐलाइंस को सब लोग विकल्प की तरह देख रहे हैं कि ये इंडिया ऐलाइंस जब से इंडिया ऐलाइंस बनायें मेरे पास बहुत मेसेज़े आये बहुत लोगों के समदेश आये कि इंडिया ऐलाइंस अगर टिक गया और टिकेगा अगर इंडिया ऐलाइंस तो 2024 में इनकी सरकार दुबारा नहीं बनने वाले। तो इन्होंने तरक्की का तो एक भी कान नहीं किया। आज सबसे बड़ी तीन समस्यां यहां देश के सामने। महंगाई, बेरोजगारी और ब्रश्टाचार। और इन तीनों पर इन लोगों का कोई भी वो नहीं है। तो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि अब हमें खूब महनत करनी पड़ेगी। अभी तक लोग कहते थे विकल्प नहीं है। अब इंडिया ऐलाइंस को सब लोग विकल्प की तरह देख रहे हैं। जब से इंडिया ऐलाइंस बनाएं, मेरे पास बहुत मेसेज़ेज आये, बहुत लोगों के संदेश आये, कि इंडिया ऐलाइंस अगर टिक गया, और टिकेगा, अगर इंडिया ऐलाइंस टिक गया, तो 2024 में इनकी सरकार दुबारा नहीं बनने वाली है। आप लोगों की जिम्मेदारी है, एक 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 घर में जाके अपने दोस्तों से, अपने रिष्टेदारों से, अपनी अपनी कॉलोनी में लोगों से बात करनी पड़ेगी। कि इस बार इनको भगाओ अगर तरक्की चाहते हो, परिवार का भला चाहते हो, अपने परिवार की सोचो, और एक चीज है, अंध भक्तों से मत उलजना, देश भक्तों से बात करना, जो देश भक्त है, वो आपकी बात सुनेगा, आपके साथ बात करेगा, जो अंध भक्त है, उसको देश से कोई लेना देना नहीं है, उसको एक आदमी से प्यार है बस, और दो मिनट में पता चल जाता है कोई देश भक्त है कि अंद भक्त है, जो अंद भक्त है वो देश भक्त होई नहीं सकता, और जो देश भक्त होई नहीं सकता, दोनों बिलकुल अलग अलग जातिय झाल झाल